अगर आप गुदा मैथुन कर रहे हैं तो आपको थोड़ा अधिक सावधानी की जरूरत पड़ेगी। चूंकि गुदा द्वार काफी तंग और छोटा होता है तो इसेंशियली आपको गुदा पर कोई लुब्रिकेंट अच्छे से लगाना है। मेरे चैनल की बस यही खासियत है कि मैं चुन चुन कर ऐसे टॉपिक आपके लिए लाती हूँ जो काफी रोचक और लाभदायक होते हैं। ऐसे ही आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक ऐसा टॉपिक जो काफी मर्दों और औरतों के लिए फायदेमंद साबित हो सकता है। असल में आज का टॉपिक दो चीजों से जुड़ा है, आनंद और मर्दाना कमजोरी। दोस्तों, ऐसे काफी केसेस हैं जिनमें किसी बीमारी के चलते या उम्र के साथ लड़के के गुप्तांग अर्थात उसके लिंग से तनाव पूरी तरह गायब हो जाता है।
अगर आपके लिंग में बिल्कुल तनाव नहीं आता है और योनि में लिंग भी मुश्किल से डाल पाते हो तो इस्तेमाल करें ये बेल्ट वाला कॉन्डोम। इसको लिंग पर पहना जा सकता है। कोने में दिए गए नंबर पर संपर्क करें और आज ही घर बैठे मंगवाएं।
लड़का अगर शादीशुदा न हो तो वो फिर भी इस स्थिति को एडजस्ट कर लेगा, लेकिन क्या हो अगर उसकी एक जवान बीवी हो जिसके काफी अरमान हो, जिसके जिस्म में यौवन की तरंगें दौड़ रही हों। इस स्थिति में वो एक मरे हुए पेनिस के साथ कैसे जीवन बिता पाएगी? कैसे उसकी योनि की अग्नि शांत हो पाएगी? पति और पत्नी दोनों की ही जिंदगी नरक के समान हो जाएगी। पति हमेशा खुद को इसका जिम्मेदार समझता रहेगा और पत्नी अपनी कामाग्नि में जलती रहेगी। और ऐसा भी हो सकता है कि अपनी कामेच्छा को शांत करने के लिए वो किसी पराये पुरुष के साथ समागम करना आरंभ कर दे और इस तरह उसका चरित्र भी खराब हो जाएगा। और दोस्तों, इस स्थिति में उस लड़की को कोई दोष भी नहीं दिया जा सकता है क्योंकि वो मजबूर हो जाएगी। दूसरा परिदृश्य है जब दो लड़कियां सेक्स संबंध बनाती हों। इस स्थिति में वो एक कृत्रिम लिंग का प्रयोग करके एंजॉय करना चाहेंगी। तो दोनों ही स्थितियों में एक ऐसे कृत्रिम लिंग की जरूरत होती है जो बिल्कुल असली लिंग के समान हो और जो बेल्ट की सहायता से लिंग या योनि के ऊपर फिट हो जाए। वैसे तो इस कृत्रिम लिंग को स्ट्रैप ऑन पेनिस बोला जाता है, लेकिन मैं इसके लिए बेल्ट वाले लिंग शब्द का प्रयोग करूंगी। दोस्तों, वैज्ञानिकों ने इस तरह की दोनों ही आवश्यकताओं को समझा है और लड़के और लड़की दोनों के लिए ही एक बेल्ट वाला लिंग तैयार किया है। लड़कियों के लिए जो बेल्ट वाला लिंग आता है वो पूरी तरह ठोस होता है, जिसको साथ में दी गई बेल्ट की मदद से योनि पर पहना जा सकता है। और इस लिंग को इस्तेमाल करके एक लड़की दूसरी लड़की के साथ योनि संभोग या गुदा संभोग कर सकती है। तो सबसे पहले बात करते हैं उस बेल्ट वाले लिंग के बारे में जो उन लड़कों के लिए बनाया गया है जिनका लिंग पूरी तरह खराब हो गया है या इतना खराब हो चुका है कि वो उसको योनि में प्रविष्ट नहीं करा पाते हैं। दोस्तों, इस तरह का बेल्ट वाला लिंग अंदर से थोड़ा खोखला होता है, लेकिन वो इतना कठोर भी होता है कि खोखला होने के बावजूद भी वो इतना हार्ड, लंबा और मोटा रहता है जितना एक असली लिंग तनाव आने पर लंबा, मोटा और कठोर हो जाता है। इस बेल्ट वाले लिंग को बेल्ट की सहायता से लड़के अपने लिंग पर पहन सकते हैं और उनका शिथिल लिंग आसानी से इस बेल्ट वाले आर्टिफिशियल पेनिस के अंदर समा जाता है और आखिरकार ऐसे लड़के अपनी पत्नी को संभोग सुख दे सकते हैं। ये बेल्ट वाला लिंग खराब हो चुके लिंग वाले लड़कों के लिए एक वरदान माना जा सकता है।
अब कुछ लोग सवाल उठाएँगे कि इस आर्टिफिशियल लिंग से लड़की को फीलिंग कैसे आएगी? अरे यार, जब शादी को कई साल बीत जाते हैं तो वैसे भी पत्नी की योनि पति के लिंग की आदि हो जाती है और उसको कोई खास फील नहीं आती है। बल्कि अगर लिंग पर कोई लिंग स्लीव चढ़ाकर पति संभोग करे तो शायद अधिक फील आती है। शादी के कई साल बीत जाने के बाद सेक्स लाइफ में रोमांच बनाए रखने के लिए नए नए प्रयोग तो वैसे भी करने ही पड़ते हैं। तो क्या हो जाएगा अगर बेल्ट के साथ एक अच्छी क्वालिटी वाला कृत्रिम लिंग ही प्रयोग कर लिया जाएगा। और वैसे भी फीलिंग तो मुख्यतया फोरप्ले, जैसे कि जिस्म को चूमने चाटने और लिपटने चिपटने और सेक्सी बातें करने से ही आती है। योनि और लिंग तो बस इंजन स्टार्ट करने का ही काम करते हैं। तो दोस्तों, अब मैं आपको बेल्ट वाला लिंग इस्तेमाल करने का तरीका बता देती हूँ। इसको इस्तेमाल करना काफ़ी आसान है। अगर आप लड़के हैं तो पहले अपने असली लिंग पर कोई लुब्रिकेंट लगा लें, ताकि आपका ढीला मुलायम लिंग आसानी से बेल्ट वाले लिंग के अंदर समा जाए। उसके बाद आप पहले अपनी साथी की योनि को अच्छी तरह से गीला हो जाने दें और फिर धीरे धीरे इसको योनि के अंदर डालें। अगर आप गुदा मैथुन कर रहे हैं तो आपको थोड़ा अधिक सावधानी की जरूरत पड़ेगी, चूंकि गुदा द्वार काफी तंग और छोटा होता है, तो इसेंशियली आपको गुदा पर कोई लुब्रिकेंट अच्छे से लगाना है। पहले गुदा के चारों तरफ और फिर उंगली डालकर अंदर तक लुब्रिकेंट लगाएं। उसके बाद belt लिंग पर भी अच्छी तरह लुब्रिकेंट लगा लें। अब धीरे धीरे इसको गुदा में डालें। ध्यान रहे, डालते समय बार बार अपने साथी का फीडबैक लेते रहें कि कहीं उसको अधिक दर्द तो नहीं हो रहा है। अगर वो आपको मना करता है या मना करती है तो आगे न बढ़कर रुक जाएं और उससे बात करें। गुदा में केवल उतनी ही गहराई तक belt ling डालें जहां तक आपके साथ को कंफर्टेबल फील हो और उससे आगे न बढ़ें। ठीक यही गाइडलाइन लड़की के लिए है जो belt ling प्रयोग करना चाहती है। दोस्तों, हमारे advertiser belt ling online sale करते हैं। अगर आपको ज़रूरत हो तो आप वीडियो के कोने में दिए गए नंबर पर कॉल करके उनसे अधिक जानकारी ले सकते हैं। तो दोस्तों, कैसी लगी आज की मेरी जानकारी? उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। फिर से आऊंगी एक नई वीडियो में कुछ अलग हटके कंटेंट लेकर। तब तक के लिए अलविदा।